कल से बेहतर आज। Hello everyone, welcome to All India Students Community. हाल ही में एक बहुत बड़ी दुर्घटना सामने आई है जिसमें American drone MQ-9 Russian aircraft Su-27 द्वारा ब्लैक सी में मार गिराया गया है। MQ-9 drone Crimea में लोकेटेड रशियन आर्मी के मूवमेंट को ट्रैक करने के लिए उड़ रहा था, क्योंकि आए दिन रशियन आर्मी क्राइमिया से Ukraine पर हमला कर रही है। ड्रोन की निगरानी से America रशियन आर्मी के हमले से पहले ही यूक्रेनियन सोल्जर्स को अलर्ट कर देती है। अमेरिकी सरकार की माने तो उनका MQ-9 drone अंतर्राष्ट्रीय हवाई क्षेत्र में नियमित रूप से संचालन कर रहा था, जब ही उसे एक रूसी विमान Su-27 द्वारा intercepted किया गया और मारा गया, जिसके परिणामस्वरूप दुर्घटना हुई और MQ-9 drone crash हो गया। टक्कर से पहले कई बार Su-27 fighter jet ने गलत तरीके से ड्रोन पर ईंधन डाला, जिसकी वजह से ड्रोन का नियंत्रण बिगड़ गया और वह कंट्रोल रूम से संपर्क टूटने के कारण ब्लैक सी में गिर गया। लेकिन रूसी सरकार का कहना है कि ड्रोन तेज स्पीड से उड़ रहा था, जिसकी वजह से वह दुर्घटनाग्रस्त हो गया, और इस बात से इनकार किया कि दोनों विमानों ने सीधे संपर्क किया था। रूसी रक्षा मंत्रालय ने यह भी कहा कि MQ-9 Reaper drone अपने transponder को बंद करके उड़ रहा था। आपको ये बता दें कि transponder एक डिवाइस होता है जो ड्रोन की लोकेशन को ट्रैक करने में मदद करता है। अब ये देखना बाकी है कि अमेरिकन गवर्नमेंट इसका जवाब कैसे देती है, क्योंकि इससे दोनों देशों के बीच तनाव और बढ़ सकता है। Till then, like, share and subscribe to our channel. जय हिंद, जय भारत।